Hello friend, welcome to my YouTube channel, Excellent Success Group तो friend, आज हम डिसकस करें हैं, Class 10 में, Chapter 8, Exercise 8.1 Question No. 3 Question No. 3 में बोला गया है, Sign 3A की Value 3 by 4 है बताओ को से और 10A कितना होगा इसको बनाने के लिए, सबसे पहले मैंने एक triangle बनाया ठीक है? यहाँ पर clearly बोला गया है, यह किस पे है? आज है, AP है, तो मैंने इसको AP रखा B यहाँ ले लिए और C यहाँ पर ले लिए ठीक है, friend, यह हमेशे का बनाता है? 90 डिगरी बनाता है सबसे पहले Sign A की Value Friend, यह मेरे को एक ratio दे रखी है, नहीं कि मेरी यह Original Value है ठीक है, तो ratio है, इसलिए मैंने इसके साथ में क्या मान लिया, Let Sign A की Value को 3, K and 4 की मान लिया, K यहनी Constant Value ठीक है, K कोई मेरी क्या Constant Value है क्योंकि यह ratio given और Original Value नहीं है, मैंने मान लिया कि इसकी Original Value है अब Sign का Formula, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, शौटकर तरीका की Sign Cos 10 का Formula, लाल बटे कक्का, लम बटे में करन, अधार बटे में करन, लम बटे में अधार ठीक है, English में P upon me H, B upon me H and P upon me B तो Sign का Formula में में कितना होता है, P upon me H, याने की लम बटे में करन, ठीक है, P कितना में मेरा, Perpendicular, 3K, and Hyperionist कितना मेरा, 4K, ठीक है फ्रेंट, तो फ्रेंट मेरे पास Perpendicular भी है, Hyperionist मेरे बेस नहीं है, तो मैं अगरिंग तो Pythogors के बेस निकालों को, Pythogors किया कहती है, करन का Square, याने की Hyperionist का Square, बेस याने की आधार का Square, and Perpendicular याने की Lumb का Square, ठीक है फ्रेंट, करन मेरा कितना है, AC, AC का Square, base मेरा कितना है AB AB का square and perpendicular कितना है BC BC का square current है 4K base मेरा कितना है AB जो मालुम नहीं है and perpendicular कितना है 3K ठेक़ फ्रेंड अब 4 को 4 से मुटिप्ला है 16 K को के से किया K square AB का square 3 3 is a 9 K को के से किया K square ये plus का है उदर जाए किसका हो जाएगा minus का ठेक है AB का square 16 में से 9 का कितना हैगा 7K square and AB का square फ्रेंड इसके ओपर से square हटेगा तो सामने माले पर क्या जाएगा root 7 का तो root होता है नहीं तो 7 जाएगा K square कितना हो जाएगा K ये मेरी आगी AB की value तो मैंने लिख दिया root 7 K ठेका फ्रेंड लिखने के बाद मुझे value बताने थी cos A की cos A की cos A की value होती है A upon में K यानि की आधार बटे में करन and base upon में high proteinuse base कितना है root 7 K high proteinuse कितनी है 4 K case A की cancel हुआ root 7 by 4 ठेक है अगली value बताने थी मुझे 10 A की 10 का formula है number T में अधार यानि की P upon में B perpendicular कितना है 3 K base कितना है root 7 K ठेक है case A की cancel हुआ 3 by root 7 ठेक है friend ये मेरी आगी 10 A की value तो यह होगी मेरा question number 3 complete question number 4 करते है तो friend question number 4 को मैंने आप इनूड कर दिया 15 Kote A is equal to 8 and sign A and sack A की value बतानी है इसको बताने थे पहले में triangle trol कर लिया ठेक है friend यहाँ पर A यह दे रखा है यानि angle मेरा base पर होगा hyperdonis और base की बीच पर ठेक है B यहाँ ले लो C यहाँ पर ले लो ठेक है Kote A is equal to कितना होगा multiply में किसमा जागा divide में ठेक है friend सबसे पहले Cote A का formula कितना होता है Cote का formula होता है 10 का ultra यानि कि आधार बटे में lambda base पोन में perpendicular तो आधार कितना है 8 ठेक है और फ्रेंड एक बात दो बता दूँ यह मेरे को ratio given है actual value given नहीं है इस वज़य से मैं इसके साथ में K multiply में लगा लेता हूँ K एनि constant value है तो यह मेरा हो जागा 8K and perpendicular कितना हो जागा मेरा 15K ठेक है यह base हो गया और यह perpendicular हो गया ठेक है friend base and perpendicular मेरे पास क्या given है AC by Pythogorist theorem से मैं एक है निकाला हूँ AC current यानि की hypotenuse का square आधार यानि की base का square plus में lump यानि perpendicular का square ठेक है friend अब करन कितना है मेरा AC और आधार यानि की AB perpendicular यानि की BC ठेक है AC की value तो मुझे निकाल नहीं है AB 8K BC 15K 8 को 8 से multiply गया 64 and K को के से करूँगा के square 15 को 15 से 225 के square ठेक है friend दोनों को गाइड कर दूँगा 9 8 and 2 के square ठेक है AC का square friend इसके ओपर से square हटेगा तो सामने वाले पर क्या जाएगा root ठेक है अब 289 का मैं root करूँगा 289 का root कितना जाएगा 17 और K square कितना जाएगा K तो यह मेरी value कितना जाएगी 17K ठेक है मुझे value किसकी बताने थी sin A पहले sin A का formula लेखेंगे sin A का formula कितना होता है L upon me K P upon me H ठेक है और value बताने मुझे SAC A की SAC का formula SAC का formula होता है cos का ultra यानि K upon में A and H upon में B करन कितना मेरा 17K और base कितना मेरा 8K गट गया 17 by 8 ठेक है फ्रेंड तो यह था मेरा question number 4 जो यहाँ पर complete हो गया है ठेक है फ्रेंड तो मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर वीडियो पसंदा जो तो like करें और नया है तो चैनल को subscribe करें ठेक है फ्रेंड ओके बाबाई थैंक्यू